अभी तक हमने ऑडिट जो किए हैं उनके किए हैं जो कि लोकल वेबसाइट थी। मैं चाहता हूँ कि मैं आपको एक इंटरनेशनल वेबसाइट का भी ऑडिट करके दूँ जहाँ पर seo की अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है और मेरा ख्याल से अमेज़ोन का नाम तो आपने सुना ही होगा। अमेज़ोन जैसी बड़ी वेबसाइट का अगर हम ऑडिट करें तो देखते हैं कि उनकी उन्होंने कितनी seo को फोकस किया और वो कैसे seo को लेके चल रहे हैं। तो आइए देखते हैं। अमेज़न डॉट कॉम मैंने वेबसाइट ओपन की और टाइम बचाने के लिए मैंने इसको पहले से जो है ना seo का एक मैंने ओवरव्यू ओपन किया। तो आप देख सकते हैं कि ऊपर अमेज़ोन का यूआरएल चल रहा है। इसमें टाइटल जो है उसका वो उन्होंने पूरा फुल यूज़ किया हुआ है। उसके बाद आप देखें कीवर्ड्स उन्होंने कितने ऐड किए हैं। उनमें सारे keywords Amazon, Amazon dot com, books, online shopping, book store, ये सब चीज़ें उन्होंने यूज़ की हैं। उसके बाद मेटा डिस्क्रिप्शन उन्होंने लिखी है, काफ़ी बड़ी मेटा डिस्क्रिप्शन लग रही है। लास्ट टाइम गूगल ने इसकी कैश डेट जो है अठारह को क्रॉल किया है। फेसबुक के फोर पॉइंट सिक्स मिलियन उनके यू आर एल्स हैं और गूगल प्लस में उनने कोई कभी कोई काम नहीं किया मेरे ख्याल से। तो पिंटरेस्ट में पच्चीस हज़ार यू आर एल इंडेक्स हैं और लिंक्डइन पे कोई यू आर एल नहीं है। इस तरह से बाकी स्टैट्स भी आपको नज़र आ रहे हैं। इसमें एज जो है तकरीबन उन्नीस सौ अट्ठानवे में डोमेन रजिस्टर हुई थी। तकरीबन इसको अब आप इमेजिन कर लें कि दो हज़ार अठारह में अगर आप देखेंगे तो उसको जो है बीस साल इसको भी हो गए हैं जब से ये बिज़नेस चल रहा है। सो इंडेक्स गूगल में इसके तकरीबन 163 मिलियन यूआरएल इंडेक्स हैं। आप इमेजिन करें इस वेबसाइट का स्केल कितना बड़ा है कि इसमें एक सौ तिरसठ मिलियन यूआरएल जो है गूगल में इसके इंडेक्स हैं। अगर आपको यकीन नहीं है तो हम इसको क्लिक करके देखेंगे कि क्या ये सही बता रहा है कि नहीं। जैसे ही मैंने देखा, आप देखेंगे वो साइट ऑपरेटर का कॉलन लगा, साइट ऑपरेटर साइट कॉलन जो है वो उसने लगा के अमेज़न डॉट कॉम के यूआरएल निकाले हैं तो तकरीबन hundred sixty three million U R Ls हैं जो कि सारे अमेज़न के हैं। इतनी बड़ी वेबसाइट की seo कैसी होती होगी, कितने लोग इसके इसके ऊपर seo करते होंगे, ये एक एक क्वेश्चन मार्क है मेरे लिए भी। लेकिन अगर आप देखेंगे कि ये एक सौ तिरसठ मिलियन गूगल में है, जबकि बिंग में इसके आठ सौ अट्ठासी मिलियन है। अब I don't know Bing के बाद इतने ज़्यादा यूआरएल कैसे आए इसके। तो अब सच क्या है ये देखना ज़रूरी है, क्योंकि बिंग में भी साइट ऑपरेटर जो है हमने कॉलन लगाया है, साइट कॉलन उसकी कमांड लगाई है साइट ऑपरेटर की, उसमें site colon W W W dot Amazon dot com के यूआरएल देखें तो बिंग में आठ सौ अट्ठासी मिलियन यूआरएल आ रहे हैं। अब आप ये सोचेंगे कि इतना फ़र्क कैसे आ सकता है। गूगल में तकरीबन एक सौ तिरसठ मिलियन और बिंग में अठारह सौ अट्ठासी मिलियन। माइट पॉसिबल कि बिंग में बहुत सारे यूआरएल जो हैं वो डुप्लीकेट हो सकते हैं, या हो सकता है कि इन्होंने डुप्लीकेट यूआरएल सिर्फ गूगल से रिमूव किए हैं, बिंग में इन्होंने नहीं किए या कर नहीं सके, I don't know. लेकिन ये बहुत बड़ी डिस्क्रिपेंसी है जो कि अमेज़ोन को भी देखनी चाहिए। एनीवेज उसकी आप अगर आगे स्क्रॉल करके देखें तो उसकी होम पेज पे नाइन नाइन्टी सिक्स वर्ड्स का उसने कंटेंट लिखा है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो यूज़ होने वाला वर्ड वो अमेज़ोन खुद है। और उसके बाद एंड डील एंड्स तकरीबन ये जो है वर्ड टू वर्ड में आ रहा है।
एंड्स इन जो है तकरीबन चौदह दफ़ा रिपीट हो रहा है। उसके बाद आप देखेंगे थ्री वर्ड में ends in nineteen nineteen hours interesting कि कौन से कीवर्ड जो हैं वो उनके होम पेज पे चल रहे हैं। लेकिन चूँकि ई कॉमर्स वेबसाइट है, ये रोज़ाना अपनी आलमोस्ट ये चेंज करते हैं क्योंकि इनकी जो ऑफर्स हैं वो चेंज होती रहती हैं। होम पेज को अगर मैं ब्राउज़ करूँ तो उसमें सारी प्रोडक्ट्स आ रही हैं, कंटेंट बिल्कुल नहीं है। और जो कंटेंट मुझे नज़र आ रहा है वो बेसिकली प्रोडक्ट के टाइटल्स हैं और जाके उसके नीचे फुटर में कंटेंट आ रहा है। सो मुझे वैसे विजिबल कंटेंट नज़र नहीं आ रहा। एनीवेज इसका मैं सोर्स कोड ओपन करता हूँ, देखता हूँ कि सोर्स कोड में क्या है। और जब तक ये सोर्स कोड ओपन हो रहा है तब तक मैं डायग्नोसिस इसका seo क्विक में देख लेता हूँ। इसका यूआरएल ठीक है, कैनोनिकल टैग इन्होंने डाला हुआ है जो कि ठीक है। टाइटल इनका 83 करैक्टर्स है जो कि बड़ा है। हमें 65 करैक्टर्स तक मैक्सिमम जाना होता है, जहाँ तक 10 टू 70 करैक्टर्स की लिमिट है, लेकिन 65 में देखना ये पड़ता है कि जहाँ भी जाके कटना शुरू ना हो जाए। तो अगर ये कट रहा है तो आपको ये डिलीट करना पड़ता है। तो I guess कि ये मोर वाला बटन ये ये टैग कर सकता था, डीवीडी भी कर सकते हैं क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अमेज़न डॉट कॉम अगर ये प्रॉपरली इसको ऑप्टिमाइज़ करना चाहे तो ये इसको 70 से नीचे लिमिट में लेके आ सकता है, जो कि गलत चीज़ है। सो आप इमेजिन करें कि अमेज़न जैसी वेबसाइट पे भी seo की ज़रूरत है। मेटा डिस्क्रिप्शन की बात करें तो 304 वर्ड जो करेक्टर्स का मेटा डिस्क्रिप्शन लिखा है, जो कि मिनिमम जो है 160 170 करेक्टर्स तक चाहिए होता है और मैक्सिमम 300 तक जा सकते हैं, क्योंकि 160 तक गूगल लाजमी दिखाएगा। 160 से ऊपर अगर वो उसका दिल करेगा तो कभी कभी वो शो करता है। तो 160 मिनिमम में रिक्वायरमेंट है और 300 मैक्सिमम रिक्वायरमेंट है। ये 304 उन्होंने ऐड किए हैं, तो ये थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ करके ये अपना ये चार लेटर कम कर सकते हैं। कीवर्ड जो कि गूगल नहीं मॉनिटर करता है, इन्होंने four hundred thirty nine characters यानी कि अपना डिस्क्रिप्शन से भी ज़्यादा उन्होंने कीवर्ड्स डाले हैं जो कि 41 वर्ड्स बनते हैं। तो वो आप देखें उन्होंने फुल टाइम यूज़ किया है इसको, तो इसका मतलब ये है कि आप भी यूज़ कर सकते हैं, आपको भी मसला नहीं होगा। हेडिंग्स में उन्होंने कोई एच वन यूज़ नहीं किया, जो कि गलत बात है। अगर उनको एच वन कर लें यूज़ तो उसमें प्रॉपरली कीवर्ड को ऐड कर सकते हैं। एच टू उन्होंने ग्यारह बार यूज़ किया है, एच थ्री एच फोर नहीं यूज़ किया, एच फाइव एक दफ़ा यूज़ किया, जो कि फ़ाइन। एच वन ना होना एक मसला है, एच वन होना अच्छी बात होती है seo के लिए। तो अगर आप एच वन नहीं है आपकी वेबसाइट में या किसी की वेबसाइट में तो आप उनसे रिकमेंड करें कि वो डालें। जितने भी इनके इमेजेस हैं सब में आल टैग लगा हुआ है, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि अगर मैं इनकी वेबसाइट देखूँ तो उसमें हर बेसिकली प्रोडक्ट का एक इमेज लगा हुआ है, उनका एक भी इमेज ऐसा नहीं है जिसके ऊपर वो ऑल टैग मिसिंग हो, तो जो कि अच्छी बात है। टेक्स्ट इनका कम है, जो कि हमें नज़र आ गया था nine point seventeen ratio text text की। तो अगर हमें टेक्स्ट इसका बेहतर करना है, seo बेहतर करनी है, तो हमें टेक्स्ट बढ़ाना पड़ेगा। फ्रेम्स नहीं है, जो कि ठीक है, फ्लैश वो फ्लैश भी नहीं है, माइक्रो फॉर्मेट नहीं है, हालांकि होने चाहिए थे। इनकी सारी प्रोडक्ट्स हैं, प्रोडक्ट्स का स्कीमा लगा सकते हैं, I don't know क्यों नहीं लगाया। स्कीमा डॉट ओ आर जी भी नहीं है, ओपन ग्राफ भी नहीं है। तो ये इन्होंने रिच स्निपेट में बिल्कुल फोकस नहीं किया। ट्विटर के कार्ड लगाए हैं जो कि गलत लगे हुए हैं, नल नल एरर आ रहा है जो कि गलत है। ए एम पी वर्जन इनका यहाँ पर शो नहीं हो रहा, मेरे ख्याल में ए एम पी वर्जन होना चाहिए इनका, अगर नहीं है तो ये भी बहुत बड़ा मसला है। और व्यू पोर्ट भी इन्होंने प्रॉपरली स्क्रीन जो है वो नहीं क्लियर की, रिस्पॉन्सिवनेस में मसला होगा, व्यू पोर्ट प्रॉपर उनका डिफाइंड नहीं है। आगे चल के देखते हैं रोबोट्स डॉट फाइल इन्होंने ऐड की हुई है। मैं इंटरेस्टिंगली देखना चाहूँगा कि इनकी रिपोर्ट्स में क्या है।
आप देखेंगे कि इन्होंने किस किस को डिसअलाउ किया हुआ है, इतनी ज़्यादा कमांड्स एंड बोर्ड्स में इनकी कि गूगल बोर्ड को कुछ डिसअलाउ कर रहे हैं, बाकी चीज़ें अलाउ कर रहे हैं। तो ये इन बड़ी वेबसाइट्स के जो रिपोर्ट्स जो टी एक्स टी फाइल देखने से ये मज़ा आता है कि कैसे एक दूसरे जाइंट्स जो हैं एक दूसरे को डेटा प्रोटेक्ट करने में लगे हुए हैं। तो विश लिस्ट और जो दूसरी चीज़ें हैं वो आ, उसको कुछ को अलाउ कर रहे हैं, कुछ को वो नहीं अलाउ कर रहे हैं। सो एनीवेज इससे आप काफ़ी आपको एजुकेशन मिलेगी। आप देखेंगे कैसे वो लोग जो है अपना ऑप्टिमाइज़ कर रहे हैं। एक्सएमएल साइट मैप इनका बड़ा इंटरेस्टिंगली देखना पड़ेगा कि एक सौ तिरसठ million U R L XML site map में हैं या नहीं है। जब तक ये लोड होता है तब तक मैं आगे चलता हूँ। लैंग्वेज के टैग्स उन्होंने डाले हैं जो कि बिल्कुल बेहतरीन है। डॉक टाइप उन्होंने H T M L five define किया है जो कि अच्छा है। गूगल एनालिटिक्स इसमें नहीं है या मुझे नज़र नहीं आए, I don't know. Hopefully ये मेरे शायद हो सकता है कि मुझे नज़र ना आ रहे हों क्योंकि एक एक्सटेंशन मैंने इंस्टॉल किया है जो शायद उनको ब्लॉक करती है। लेकिन अगर एनालिटिक्स नहीं है तो इसका मतलब बहुत बड़ा मसला है। और ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि अमेज़न ने वाकई एनालिटिक्स ना डाले हों क्योंकि वो अपना डेटा गूगल को शायद ना देना चाहता हो। तो ये बड़े लोगों की जो फाइट्स हैं ये बेसिकली वो ही बेहतर जानते हैं। मैंने इसको अपने ऐड ब्लॉकर को बंद करके मैंने इसको डायग्नोसिस दोबारा जनरेट किया है। मैं नीचे जाऊंगा और अभी भी मुझे गूगल एनालिटिक्स नज़र नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस पर गूगल एनालिटिक्स इंस्टॉल नहीं है और इसकी एक ही वजह मुझे समझ आ रही है कि अमेज़न नहीं चाहता कि गूगल को अपना डेटाबेस दे कि उसकी डेटा पे उसकी वेबसाइट पे कौन सी ट्रैफिक आ रही है, कहाँ से आ रही है, क्योंकि ये बड़े जाइंट्स जो हैं एक दूसरे से इसी तरह की टसल रखते हैं। सो एनीवेज जैसे कि आपने देखा कि मैंने रिपोर्ट शॉट फाइल खोली है, उसके बाद मैंने बाकी चीज़ें भी देखी हैं, इसकी हमें समझ आ गई कि ये क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। अगर आपने भी कोई वेबसाइट ऑप्टिमाइज़ करनी है तो आप भी इन चीज़ों को देख सकते हैं। डेंसिटी में अगर मैं दोबारा डिटेल में जाना चाहूँ तो इसके मैं देखूँगा कि फोर वर्ड ऐसे कौन से वर्ड्स हैं जो ऑप्टिमाइज़ हुए हैं। सो एंड्स इन नाइनटीन आवर्स इनकी ये ये वर्ड दोबारा चल रहा है। बेसिकली ये कोई डील चल रही होगी उनकी, इसमें कोई प्रॉपर कीवर्ड नहीं ऑप्टिमाइज़ हुआ हुआ फोर लेटर में, फोर वर्ड जो है फ्रेज में। तो थ्री वर्ड भी वही है, टू वर्ड भी वही है। I guess कि ये इसमें उनका उनका फोकस नहीं है seo. वैसे भी अमेज़न इतना बड़ा है कि उसको मेरे ख्याल से कोई टेंशन नहीं होगी। लेकिन एक जल्दी से मैं एक प्रोडक्ट जो है उसको मैं कोशिश करता हूँ कि ये मैंने एक प्रोडक्ट ओपन किया है, आप देख सकते हैं इसमें वो ब्रेड क्रम लगे हुए हैं। इसको मैं seo क्विक में जाके देखूंगा कि क्या डेटा आ रहा है। टाइटल भी ठीक है, मेटा कीवर्ड्स भी डाले हुए हैं, डिस्क्रिप्शन भी डाली हुई है। और उसके बाद डायग्नोसिस में जाते हैं, गूगल में ये इंडेक्स भी है, डायग्नोसिस में देखते हैं इसको। तो यूआरएल बहुत बड़ा है जो कि मसला है, 200 से ज़्यादा करेक्टर्स नहीं होने चाहिए यूआरएल के, लेकिन एक्चुअल यूआरएल इनका इतना बड़ा नहीं है। इसमें ये उनकी ट्रैकिंग बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है। एक्चुअल यूआरएल इनका यहाँ स्लैश तक ख़त्म हो जाता है। कैनोनिकल इनका टैग एग्जिस्ट करता है। बेसिकली ये वो यूआरएल है जो गूगल इंडेक्स करेगा, तो जो एक्चुअल यूआरएल और ये यूआरएल बेसिकली सेम ही है, तो कैनोनिकल टैग ही गूगल इंडेक्स करेगा। बेशक यहाँ पर यूआरएल अगर बड़ा भी है तो इसीलिए डाला था क्योंकि इस यूआरएल, ये इस यूआरएल पे नीचे वाले जो कैनोनिकल टैग है और उस ऊपर वाले यूआरएल पे दोनों पे एक ही कंटेंट है, तो ये डुप्लीकेट कंटेंट कहलाता अगर ये कैनोनिकल एग्जिस्ट ना करता, क्योंकि एक्चुअल यूआरएल तो ये वाला था, उसके साथ जो बाकी हैं वो ट्रैकिंग के यूआरएल हैं जो अमेज़न खुद की ट्रैकिंग कर रहा है। टाइटल इनका वन ज़ीरो सेवन करेक्टर्स हैं जो कि गलत है क्योंकि उनके सेवेंटी से ऊपर करेक्टर्स नहीं होने चाहिए। या I guess कि ऑटोमेटेड टाइटल है जिसकी वजह से इसको ये मसला हुआ, लिखने वाले ने।
इसको ऑटोमेटिकली जो है वो खुद ही सेलेक्ट हो गया। जब आपके 164 मिलियन पेजेस हों तो आप हर पेज का पकड़ के एक एक करके I don't know कि आप किस तरह से करेंगे। ये बड़ी इंटरेस्टिंग एक डिबेट हो सकती है कि अमेज़न कैसे अपनी seo करता है, लेकिन फ़िलहाल जो मुझे देखने में लग रहा है कि इसको बड़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत है। डिस्क्रिप्शन उनकी 107 कम है, ये बढ़ सकती है, यहाँ पर प्रॉपर नाम यूज़ हो सकता है, लेकिन अभी फ़िलहाल जो मुझे नज़र आ रहा है जो उनका टाइटल है वही उनकी डिस्क्रिप्शन है। सो असल में ये ऑटोमेटेड seo आपको यहाँ से नज़र आ जाती है कि किसी ने बैठ के लिखा नहीं है, एक टाइटल डाला, वही टाइटल उन्होंने पिक करके मशीन के ज़रिए वापस उन्होंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। सो बेसिकली इसकी ऑप्टिमाइजेशन नहीं हुई हुई, लोग जो सर्च कर रहे हैं उसका कोई सेंस यहाँ पर डेवलप नहीं हो रही। कीवर्ड्स इनके 91 उन्होंने वो कीवर्ड्स भी लिखे हैं, बेसिकली वो कीवर्ड्स भी उनके प्रोडक्ट का नाम ही रिपीट हो रहा है जो कि आप देख सकते हैं। तो बेसिकली ये भी seo ना होने का नतीजा। और एच वन भी उनकी एच वन एग्जिस्ट करती है, लेकिन एच वन एक से ज़्यादा है, तकरीबन पाँच एच वन है जो कि एक मसला हो सकता है। अगर आप कोशिश करें एक एच वन रखें ताकि गूगल को इंडेक्स करने में मसला ना हो। फोर्टी इमेजेस ऑल टैग के बगैर हैं, टेक्स्ट रेशो कम है, फ्रेम भी इसमें शायद लगे हुए हैं क्योंकि वो फ्रेम का एरर दे रहा है। माइक्रो फॉर्मेट नहीं है जबकि माइक्रो फॉर्मेट होने चाहिए थे। रिच स्निपेट जो टैग्स हैं वो गूगल जिस तरह से वो प्राइसिंग दिखाता है, I don't know Amazon जैसी कंपनी इसमें क्यों मिस कर रही है। तो स्कीमा भी नहीं है, ओपन ग्राफ भी नहीं है, सारी चीज़ें मिसिंग है। तो ये आपको इससे विद इन फ्यू मिनट्स आपको अंदाज़ा हो गया कि अमेज़न जैसी वेबसाइट में भी मसले हो सकते हैं। जैसे कि आपने देखा कि अमेज़न जैसी बड़ी वेबसाइट जो कि दुनिया भर में लोग समझते हैं कि ओवरटेक करेगी, गूगल और एप्पल जैसी कंपनियों को ये टक्कर देती है, उसको भी seo की ज़रूरत है। और विद इन फ्यू मिनट्स मैंने आपको एक उसका होम पेज का भी ऑडिट करके दिया और मैंने आपको एक प्रोडक्ट पेज का भी ऑडिट करके दिया कि उसकी प्रोडक्ट पेज में जितनी भी चीज़ें हैं वो ऑटोमेटेड हो रही हैं। क्योंकि मसला अमेज़न के साथ ये है कि एक सौ तिरसठ मिलियन पेजेस जब उसकी गूगल में इंडेक्स्ड होंगे, उनकी वन वे वन seo नहीं कर पाएंगे। तो होता यह है कि ये बड़ी वेबसाइट्स ऐसी करती हैं कि वो टाइटल एक जेनेरिक टाइटल लिखती हैं, वही कॉपी करके डिस्क्रिप्शन में लिख देती हैं, वही कॉपी करके कीवर्ड में लिख देती हैं, और इससे क्या होता है कि ह्यूमन इंटरवेंशन कम हो जाती है। लेकिन मैं इस स्ट्रेटजी के अगेंस्ट होता हूँ। मेरे ख्याल में ऑप्टिमाइज़ करना ज़रूरी होता है। आप अपनी टीम रखें और एक एक हंड्रेड हंड्रेड करके, मतलब कि टॉप हंड्रेड पेजेस को पकड़ें, उसको ऑप्टिमाइज़ करें, फिर अगले को पकड़ें, क्योंकि ये चीज़ें कुछ देर तक जो रहने वाली हैं उनको ऑप्टिमाइज़ करना ज़रूरी है। बट I don't know कि अमेज़न को इसकी ज़रूरत है भी कि नहीं। मे बी उनको लगता होगा कि हमें गूगल की ज़रूरत नहीं है, हमें गूगल से ट्रैफिक वैसे ही नहीं चाहिए, हम अमेज़न डॉट कॉम पर वैसे ही लोग चल के आ जाते हैं। तो अमेज़न इतनी बड़ी वेबसाइट बन गई है कि शायद वो seo पे फोकस नहीं है, लेकिन कीड़े उसमें भी हमको नज़र आ गए। अगर आप ऑडिट करें तो आपको गलतियाँ नज़र आई हैं। अगर आपको अमेज़न जैसी वेबसाइट कोई और क्लाइंट मिले तो आप उनको ये रिकमेंडेशन दे सकते हैं कि भाई ये गलतियाँ आप इसको ठीक करें। तो I hope कि इससे आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि Pakistan से बाहर जो एक्चुअली बड़ी कंपनी है उनको भी seo की कितनी अशद ज़रूरत है।